हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, क्विक न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है आखिरकार वैज्ञानिकों को मिली सामान्य न्यूट्रॉन तारे की संरचना। हमारे ब्रह्मांड में अनगिनत न्यूट्रॉन तारे हैं। खगोल शास्त्रियों के अनुसार कोई मरता हुआ तारा अपने द्रव्यमान के कारण न्यूट्रॉन तारा बनता है। हालांकि इन अत्यधिक जटिल वस्तुओं और इनकी संरचनाओं के मूल के बारे में कुछ ठोस जानकारी नहीं है। 1961 में पहली बार वैज्ञानिकों को न्यूट्रॉन तारे से रेडियो संकेत प्राप्त हुए थे। तब से वैज्ञानिक न्यूट्रॉन तारों की संरचना को समझने का प्रयास कर रहे हैं। हाल ही में फ्रैंकफर्ट स्थित गोएथे यूनिवर्सिटी के भौतिक विज्ञानियों ने न्यूट्रॉन तारों से प्राप्त डाटा के अलग-अलग महत्वपूर्ण टुकड़ों को जोड़कर इस पहेली को पूरा करने की कोशिश की है। इस प्रक्रिया में सैद्धांतिक परमाणु भौतिकी और खगोलीय अवलोकन के सिद्धांतों को संतुष्ट करने वाले लगभग एक लाख से अधिक विभिन्न समीकरण बनाए गए थे। वैज्ञानिकों के इस कार्य समूह ने पाया कि 1.7 सौर द्रव्यमान से अधिक द्रव्यमान वाले भारी तारों में कठोर मेंटल के साथ ही नरम कोर होती है, जबकि 1.7 सौर द्रव्यमान से छोटे द्रव्यमान वाले हल्के तारे एक नरम आवरण या मेंटल के साथ कठोर कोर के रूप में दिखाई देते हैं। हालांकि न्यूट्रॉन तारों को प्रयोगशाला में पृथ्वी पर बमुश्किल ही दोहराया जा सकता है, फिर भी यह प्रयोग न्यूट्रॉन तारों के बारे में और अधिक जानने में मदद करेगा। न्यूट्रॉन तारे का भार सूर्य से 1.4 गुना ज्यादा होता है, हालांकि इनका भार 10 से 29 गुना तक अधिक हो सकता है। तारों के जीवन के अंतिम पड़ाव पर जब कोई तारा गुरुत्वाकर्षण के कारण अपने ही केंद्र में सिमट जाता है, तब न्यूट्रॉन तारे की उत्पत्ति होती है। हाल ही में खगोलविदों ने अब तक का ज्ञात सबसे भारी न्यूट्रॉन तारा हेवीएस्ट neutron star खोजा था। इस न्यूट्रॉन तारे ने अपने साथी तारे को लगभग पूरी तरह से निगल लिया था, जिसके कारण यह अब तक का सबसे भारी न्यूट्रॉन तारा बन गया। वैज्ञानिकों ने इस तारे को ब्लैक विडो नाम दिया है।